पूर्व bjp विधायक gyandev ahuja के बयान को मुख्यमंत्री ने बताया शर्मनाक, कहा आहूजा ही नहीं पूरी भाजपा को करता है एक्सपोज। मुख्यमंत्री ashok gehlot ने वरिष्ठ जन सम्मान समारोह में की शिरकत, वरिष्ठ जनों का किया सम्मान, कहा देश में लागू हो सोशल सिक्योरिटी। गहलोत ने केंद्र सरकार पर भी साधा निशाना। दिल्ली के डेप्यूटी सी एम manish sisodia पर लटकी गिरफ्तारी की तलवार, देश छोड़ने पर रोक, cbi ने जारी किया लुकआउट नोटिस, ed के साथ साझा किए दस्तावेज। छापेमारी के बाद लुकआउट नोटिस पर सिसोदिया का हमला, कहा खुलेआम घूम रहा हूं। bjp बोली हथकड़ी अब दूर नहीं, केजरीवाल को बताया भ्रष्टाचारी। तीन महीने में दूसरी बार हाउस अरेस्ट हुई महबूबा मुफ्ती, ट्वीट की तस्वीरें, घर के बाहर तैनात सी आर पी एफ, मुख्य गेट पर ताले, कश्मीरी पंडित परिवार के घर जाने से रोकने का आरोप। दिल्ली से सटे नोएडा में गालीबाज नेता के बाद सामने आई गालीबाज महिला, गार्ड को गाली देने का वीडियो वायरल, केस दर्ज, पुलिस ने आरोपी महिला को हिरासत में लिया। हिमाचल प्रदेश में टूटा कुदरत का कहर, बादल फटने से आए सैलाब में चौबीस घंटे में बाईस लोगों की मौत, कई लापता, बारह घंटे भीषण बारिश का अलर्ट। भाजपा प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह का उदयपुर दौरा, मीडिया से बातचीत में राज्य सरकार पर साधा निशाना। जयपुर में पुलिस कमिश्नरेट स्पेशल टीम की बड़ी कार्रवाई, फार्म हाउस में कसिनो और शराब पार्टी कर रहे पंद्रह युवतियों सहित सत्तर हिरासत में, करीब तेईस लाख की नकदी जब्त। कोटपुतली में नगर परिषद की तोड़फोड़ की कार्रवाई जारी, व्यापारियों और लोगों ने जमकर किया विरोध, लोगों का आरोप पट्टे होने के बाद भी की जा रही अवैध तोड़फोड़।